सो now Brightcom group अब हालत बहुत बुरी है, बट यहाँ पर और भी कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पर निराशा यहाँ पर हाथ लगेगी। क्या हुआ है यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर किस तरीके से एक पब्लिक शेयर होल्डर यहाँ पर खरीदे बेच कर रहा है ब्राइटकॉम ग्रुप के अंदर। 21 दिसंबर की ये बात है और यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ चीज़ है। तो अभी यहाँ पर देखिए लगातार यहाँ पर परसेंटेज वाइज अगर डिलीवरी देखें तो किसी किसी दिन तो बहुत कम हुई, ट्रेडिंग जो है वो बहुत ज़्यादा हो रही है, ट्रेडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है और यहाँ पर बहुत भर भर कर मौका मिल रहा है। मतलब तुरंत जो ऊपरी लेवल देखे तुरंत बेचकर नीचे ले आए शेयर को, अपना प्रॉफिट वसूल किया, बस निकल गए। तो यहाँ पर कुछ अच्छे फंड्स हैं, कुछ बुरे फंड्स हैं जो कि ब्राइटकॉम ग्रुप के अंदर है, जैसा कि हमने कहा था मॉर्गन स्टैनले एमएससीआई इंडेक्स के अंदर है, मोतीलाल ओसवाल है, Nippon India small cap fund है, क्योंकि ऑलमोस्ट यहाँ पर जो अगर हम देखें ना वैल्यू तो यहाँ पर लमसम लमसम स्मॉल कैप के आसपास ही आ गई है ब्राइटकॉम ग्रुप की, और किसी वक्त यहाँ पर जो है एंटर कर जाएगा ये ब्राइटकॉम ग्रुप अपना, और सिर्फ तीन रुपए, तीन रुपए नीचे और ये स्मॉल कैप का भाई बन जाएगा, स्मॉल कैप के अंदर ये आ जाएगा मार्केट कैप वाला कंपनी। अब यहाँ पर मिड कैप का हमने छुआ स्मॉल कैप, लेकिन यहाँ पर जो फंड्स है वो रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, दिक्कत है और बढ़ाने का नाम ले रहे हैं ये। और अगर आप देखेंगे तो अब यहाँ पर पी रेशियो 4.73 का ही रह गया है, 4.73 का। हमने 22 का पी रेशियो देख चुके हैं अपना, 4.73 का पी रेशियो बहुत यहाँ पर जो है एक अंडर वैल्यूड लाकर खड़ा कर दिया स्टॉक को। इवन स्टॉक का अगर बुक वैल्यू देखें तो 30.61 एनएसई के हिसाब से तीस रुपये साठ पैसे इसकी रियल वैल्यू है स्टॉक की, और स्टॉक काम कर रहा है अट्ठाईस रुपये पर। और यहाँ पर अगर आप देखोगे इंडस्ट्री पी से, तो इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन यहाँ पर आपको देखेगा कि 22 पॉइंट सस्ता है ये स्टॉक। तो यहाँ पर ईपीएस लगातार बढ़ता जा रहा है, सारे फाइनेंशियल अच्छे हैं, लेकिन, लेकिन जो हमारा पुराना प्रॉब्लम था कि शेयर होल्डिंग पैटर्न बिल्कुल खराब है, वो कहीं ना कहीं दिख रहा है। अगर आप फंड जो हम लोगों ने जांचा था कि इनके पास क्या क्या है, कचरा भर रखा है, बीसीजी के अलावा कुछ ऐसे पेनी स्टॉक होल्ड कर रहे थे कुछ फंड, तो उनके नाम पर तो धब्बा लगा हुआ है, मतलब कुछ भरोसा नहीं है, इक्का दुक्का नाम है जिनके भरोसे हम बैठे थे, जैसे शंकर शर्मा हो गए, बाकी मॉर्गन स्टैनले, बाकी मोतीलाल अब आ चुके हैं। मोतीलाल तो बहुत पहले से है हम जानते थे, लेकिन मोतीलाल ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जब इसका नाम लिया तो हाँ भाई थोड़ी सी राहत मिली कि हाँ भैया कोई है हमारे साथ जो बीसीजी के अंदर निवेशित है और उसको लगता है कि हाँ भाई आगे भरोसा है इस पर। और ये रहा वो फंड का नाम, ये पब्लिक शेयर होल्डिंग में अगर आप देखोगे तो एक नाम मिलेगा हंसराज कॉमो सेल्स। ये कॉमो सेल्स के नाम से नफरत हो गई है बहुत ज्यादा। ये कॉमो सेल्स ये पीछे ही नहीं छोड़ रही है, न जाने कितने शारदा कॉमो सेल्स, न जाने कितना ज़्यादा ये कॉमो सेल्स का फेमस है ये नाम।
हंसराज कॉमर्शियल्स के पास है 2.37 परसेंट की स्टेक है। चार करोड़ करोड़ अठहत्तर लाख शेयर्स जो है ना वो हंसराज कॉमर्शियल्स के पास है। अब यहाँ पर देखिएगा, ये रहा, ये आपका 21 दिसंबर 2022 का है, ये बल्क डील में है यहाँ पर हुआ है। और हंसराज कॉमर्शियल्स देखिए ये रहे, वो ऊपर वाला छोड़ दीजिएगा, साहित्य वो हमारे में शामिल नहीं है, मतलब शेयर होल्डिंग पैटर्न में दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पर जरा आप देखिएगा, बाय किया डेढ़ करोड़ शेयर्स, सेल हुआ यहाँ पर चौदह एक करोड़ सैंतालीस लाख शेयर्स, और दोनों का रेट अलग है। बाई का रेट नीचे का है, वो माफ कीजिएगा, बाई सेल का रेट ऊपर का है, बाई का रेट नीचे का है। तो या तो यहाँ पर इंटरडे ये डिलीवरी बेसिस पर ये फंड काम कर रहा था, पता नहीं जो भी हो, एटलीस्ट यहाँ पर जो है बड़ी क्वांटिटी है, हैवी क्वांटिटी है, डेढ़ करोड़ की क्वांटिटी कोई छोटी मोटी क्वांटिटी नहीं होती है, ये अपने आप में बड़ी क्वांटिटी है। सिंगल डे 21 दिसंबर के दिन यहाँ पर ऐसा ट्रेड यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर अब जब पब्लिक शेयर होल्डर, ऐसे ही मैंने आपको एक किस्सा बताया था एचएससीएल में, हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल लिमिटेड, ये बहुत पहले से हमारे लिस्ट में शामिल है, ये बैटरी वाला स्टॉक। तो जैसे ये साठ रुपए आता था ना, सिक्सटी, फिफ्टी एट, सिक्सटी के आसपास, वहां पर तुरंत इतनी हैवी सेलिंग आती थी, अट्ठावन रुपए से स्टॉक को छियालीस रुपए पर ला के खड़ा कर देते, क्योंकि यहाँ पर जो है एक कंपनी थी उसके पास यहाँ पर दस परसेंट स्टेक थी एचएससीएल की, और वो बेचती गई लगातार, हाई जैसे जाता था वो बेच देती थी, इतना हैवी रेजिस्टेंस हो गया था, बयालीस रुपए पर स्टॉक ला के खड़ा कर दिया था। लेकिन ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है उनकी सारी स्टेक जो है ना खाली हो गई, वो प्रमोटर ने पूरी स्टेक बेच कर निकल गया। लेकिन यहाँ पर मामला कुछ और है, यहाँ पर ट्रेडिंग जैसा मामला लग रहा है, ट्रेडिंग जैसा। तो ये ट्रेडिंग करना ना बहुत गलत है। हालांकि यहाँ पर जो है कंपनी, कोई भी कंपनी हो, चाहे टीसीएस हो, कितनी भी बड़ी हो, ये किसी को रोक नहीं सकती कि आप हमारे शेयर नहीं खरीद सकते, ये नहीं है। आपके पास पैसा है, मार्केट में अकाउंट है, आप खरीद सकते हो, जितना चाहे उतना खरीद सकते हो, ये आपके ऊपर है, आप जितना चाहे, कोई नाम से लेना देना नहीं, कौन आया नहीं पता, कौन गया नहीं पता, उससे कोई लेना देना नहीं है। बट यहाँ पर जो फंड है ये हंसराज वाला, ये ऐसे तुच्चे से फंड जो है ना, ये पता नहीं क्या कर रहे हैं। वो भी इस वक्त जब यहाँ पर जो स्टॉक की जो हालत है वो बहुत ख़राब है, यहाँ पर सख्त, यहाँ पर जो है एक अगर कहें ना कि सेबी को निगरानी रखनी चाहिए, मतलब पहले आप पाँच परसेंट का सर्किट लेके चल रहे थे, आज बीस परसेंट का है और कोई निगरानी नहीं है, ये बहुत गलत है। यहाँ पर कुछ गलती हो रहा है, साफ सी बात है, यहाँ पर ट्रेडिंग हो रही है तो, और वो भी बड़ी क्वांटिटी में, तो ये हम समझ सकते हैं कि भैया चल क्या रहा है। तो कहीं ना कहीं ये प्रेशर बनाने का काम ये भी कर रहे हैं, क्या मनसा है इनकी ये समझ में नहीं आता। बाई सेल दोनों है और स्टेक भी है इसकी, तो पता नहीं क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं ये चीज़ जो है ना वो प्रेशर बनाने का काम कर रही है बीसीजी के अंदर, और ये मामला और ख़राब करती है। और कुछ लोग के मैंने सुना है सेल ऑन राइज, ये जो शब्द है ना, ये जो फैलाया जा रहा है यहाँ पर, ये trading की मंशा है, sell on rise, sell on every rise, मतलब चार रुपये पाँच रुपये BCG बढ़ा और यहाँ पर बेच दो, ये कुल मिलाकर ये बात है। अगर ये ऐसी मंशा बना के चलेंगे तो ये उठ ही नहीं पाएगा, इस पर प्रेशर और बनेगा मार्केट के अंदर, मार्केट किधर भी जाए अगर ऐसी मंशा रखेंगे तो सारा का सारा जो मामला है ना वो ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर बस एक ही चीज़ बचा सकती है, वो सिर्फ और सिर्फ स्टॉक के अंदर फॉरेंसिक ऑडिट, बस एक यही रास्ता है। अगर ये आ गया, कंपनी अगर लेके आती है, कोई अनाउंसमेंट लेके आती है इसको रिलेटेड, तो ही यहाँ पर कुछ एक संभलता हुआ जो है ना ये फंड्स को दूरी बनानी पड़ेगी ऐसे कुछ नोटिफिकेशन आने के बाद। अदरवाइज अगर ऐसे फंड ऐसे काम करेंगे वो भी इंटरनली, इंटरनल वाला पब्लिक शेयर होल्डर, तो फिर यहाँ पर दिक्कतें बढ़ेंगी। तो देखते हैं आगे क्या होता है। कल तो ब्लॉक डील की एक और खबर थी, चालीस लाख शेयर्स में काम हो चुका है, लेकिन पता नहीं कि बाई है या सेल है, जगह जगह शो भी नहीं कर रहा है, कुछ जगह दिखा रहा है, तो देखना पड़ेगा क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। लेकिन इस वक्त तो मामला जो है वो ख़राब ही करके रखा है। सो उम्मीद है आप पूरी बात को यहाँ पर समझ गए होंगे। अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।